दोस्तों आज में आपके लिए पाँच ऐसी गुमने फिरने की जगा लेकर आया हूँ जिनके बारे में जानने के बाद आप कभी वहाँ नहीं जाना चाऊगे फिर भी अगर आप वहाँ जाने के बारे में सोच रहे हो तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखना क्योंकि वह आपकी जान भी जा सकती है अगर आपने ड्रेकुला के बारे में सुना है तो मैं आपको बता दू सबसे पहले ड्रेकुला का जन्म यही हुआ था जो दिखने में काफी खुबसूरत महल है लेकिन जैसे आप इसके खुनी इतियास के बारे में जानने लगते हो तो आपको इ स्मयल में कहीं इसी चीज मिल जाएगी जो कि यहां ड्रेकुला के होने का सबूत देती है चीची टनल्स वियतनाम के एक सहर में मुझूद यह टनल करीबन 120 किलोमेटर लंबी है जिसे वियतनाम के फिरेडम फाइटर मिलिटरी का सामान पहुचाने के काम में लिया जाता था जो कि साइस में इतनी पतली है कि कहीं बार लोग इसमें फस कर दम घुटने की वज़े से मर जाते इतना ही नई बलकी इसे बनाते समय लोगों को काफी जादा डराउनी मकडियों का सामना करना पड़ता था लेकिन आज के समय में ये टरनल काफी फेमस ट्यूरिस्ट डेस्टिनेशन बन चुकी है जहां लोगों को 1960 के वो हतियार भी देखने को मिलते जिने यूद के दोरान काम में लिया गया था इसकाल सेमेट्री इस कबरिस्तान को देखने के बाद आप इसे कोई आम कबरिस्तान समझने की गलती ना करे क्योंकि काई लोगों का मानना है कि यह नर्क का दरवाजा है जहां लोग जैदातर इस बात का पता लगाने जाते कि आखिर यहां ऐसा क्या है, जो इसे इतना डरावना बनाता है इस जगह पर कई बार जमीन में जलती हुई आग को देखा गया वहाई लोकल लोगों की माने तो हलोवीन की रात को डेविल को एक छोटे बच्चे के साथ यहां कई बार देखा गया है चोएंग वन 1970 में इस जगह पर एक कम्यूनिस्ट लिडर ने हर पाँच में से एक कमबोडियन नागरी को मार डाला था जहां पर कमजोन लोगों का जाना मना है वेसे तो कमबोडिया में कई और एसी जगह है जहां लोगों को कुरूरता से मारा गया लेकिन इसके अंदर का इतियास इसे और भी ज़्यादा लोग पिरिये बना देता है इस होटल से जुड़ी कई भूतिया गतना है आज भी हमें लोगों से सुनने को मिलती है कई लोग इसके भूतिया होने का कारण 1926 में लगी आग को मानते जिसमें जलकर कई लोग मारे गए वह इसमें मौझूद रूम नंबर 873 कभी भी लोगों के लिए नई खोला जाता क्योंकि इसमें होने वाली भूतिया घटना है होटल की स्टाफ को भी सच लगती है वह कई लोगों का मानना है कि एक लड़की जिसकी साधी होने वाली थी लेकिन वह किसी वज़े से इस होटल में मर गई जिसकी आत्मा आज भी उस होटल में गूम रही है दोस्तों मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी मेनत लगी पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ एक सेकेंड लगेगा इसलिए वीडियो को जरू लाइक कर दे और वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलना